डॉक्टर असीम गुपता अपने एलन जेपी हॉस्पिटल में एक बहुत सीनियर डॉक्टर थे एनेस्थेलोजिस्ट थे कि आईसीईू में उनकी ड्यूटी थी और कोरोना के पेशन्स का इलाज करने का उनकी ड्यूटी चल रही थी पिछले कुछ महीनों से उनके सभी साथी बताते हैं कि कितनी शिद्दत के साथ और कितनी महनत के साथ वो पेशेंट्स की सेवा किया करते थे कोरोना के मरीजों की सेवा करते करते तीन जून को उन्हें खुद करोना हो गया अस्पताल में भरती हुए और अंत में वो करोना से लड़ते लड़ते हम सब को छोड़के चले गए उनकी वाइफ भी डॉक्टर है आज सुगर उनकी वाइफ से मेरी लंबी बात हुई उनकी वाइफ को भी करोना हो गया था लेकिन उनकी वाइफ करोना से बाहर निकलाई है और वो अब स्वस्त हैं हम सब प्रार्थना करते हैं कि डॉक्टर असीम गुपता की आत्मा को भगवान अपने चर्नों में जगे दे ऐसे लोगों की वज़े से ही आज हम लोग कोरोना से लड़ पा रहे हैं डॉक्टर असीम गुपता हम सब लोगों के लिए बहुत बड़ी प्रेरना हैं और हम सब दिल्ली वासी और देश वासी उनकी इस सेवा को नमन करते हैं दिल्ली सरकार उनके सम्मान में उनके परिवार को एक करोड रुपए की सम्मान राशी देगी उनकी जान की कोई कीमत नहीं है ऐसे लोग देश की इनसान की सेवा करते करते हस्ते हस्ते छोड़के चले जाते हैं लेकिन उनके जाने के बाद ये एक छोटी सी राशी है जो देश की तरफ से लोगों की तरफ से दिल्ली के लोगों की तरफ से उनके परिवार को दी जाएगी कुछ दिन पहले तक कुछ हफते पहले तक दिल्ली में बेड्स की बहुत समस्या थी लोग अस्पतालों के डर्दर की ठोकरे खाते थे अगर कोई घर में करोना से बिमार हो जाए तो एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल, दूसरे से तीसरे अस्पताल, जिस अस्पताल में जाते थे, सुनने को मिलता था कि बेड भरे हुए हैं, बेड भरे हुए हैं, बेड खाली नहीं है, मेरे पास बहुत फोन आते थे, रात रात भर में जाग के लोगों के लिए अलग-अलग अस्पतालों म पिछले एक महिने में हम लोगों ने कई कदम उठाये, जिसकी वज़े से आज दिल्ली में, बेड्स की कमीनी है, परियाप्त मात्रा में बेड्स हैं, साधे तेरा हजार अभी बेड्स हैं, करोना के, और उन में से केवल छे हजार भरे हुए, साधे साथ हजार खाली है, तो बे प्लाजमा को लेके काफी अफरत अफरी मची हुई है अब मेरे पास खूब फोन आ रहे हैं लोगों के लोग कहते हैं जी हमारे भलाना मरीज बिमार है उसको प्लाजमा दिलवा दिजिए इसको प्लाजमा दिलवा दिजिए और लोग दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं बहुत जा सबसे पहला राज्य था देश में आप लोगों को याद होगा लगबग दो ढ़ाई महीने पहले मैंने बताया था कि हम लोग प्लाजमा थेरेपी का ट्राइल कर रहे हैं हमने प्लाजमा थेरेपी का ट्राइल किया 29 मरीजों के उपर किया जो नतीजे आए वो काफी उत्साह वर्दक थे करोना में दो चीजें होती हैं मरीज को एक तो उसका ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है हमारा अक्सीजन का लेवल 95 होना चाहिए यह अगर 90 पहुंच जाता है 85 पहुंच जाता है 80 पहुंच जाता है तो खतरना को जाता है तो एक तो अक्सीजन का लेवल कम हो जाता है और दूसरा रेस्पिरेशन का लेवल बहुत जादा बढ़ जाता है सांस फूलने लगती है रिस्पिरेशन का लेवल 15 होना चाहिए ये 20 पहुंच जाता है 25 पहुंच जाता है 30 के उपर पहुंच जाता है ये देखने में आया कि अगर प्लाजमा दे दिया जाए तो अक्सीजन के लेवल में भी अच्छी बढ़ोतरी होती है जाए उसे हमने केंदर सरकार को सौपा और उसके आधार पे केंदर सरकार ने हैं दिल्ली सरकार के अस्पतालों में भी और कई प्राइवेट अस्पतालों में भी प्लाजमा थिरेपी करने की इजाज़त दी अग प्लाजमा थिरेपी की तो इजाज़त मिल गई लेकिन प्लाजमा कहां से आए प्लाजमा वो लोग दे सकते हैं जो अभी करोना जिनको हुआ और वो ठीक हो गए जिने करोना हुआ और वो ठीक हो गए उनके खून के अंदर antibodies बनती है जो उन्हें करोना से बचाती है अगर उनके खून से plasma निकालके करोना के मरीज को दे दिया जाए तो करोना का मरीज जल्दी ठीक हो जाता है उसके शरीर में भी antibodies बननी चाले हो जाती है तो इस टाइंग लोग plasma लेने के लिए दरदर की ठोकरे खा रहे हैं इसलिए दिल्ली सरकार ने टैक किया है कि हम दिल्ली में plasma bank बनाएंगे यह अपनी करय का पहला plasma bank होगा करोना के मरीजों का इलाज करने के लिए देश भर में यह शायद पहला plasma bank होगा प्लाजमाई ले पाएगी और कोई डोनेट करना चाहे तो कोई और ने ले सकता हम यह निए ले अगर कोई फैमिली है उन्हें प्लाजमा चाहिए उनका दूसरा कोई रिश्तेदार है वो करोना से ठीक हुआ वो दे रहा है तो ले ले, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारा मकसद है जो अभी एफर्ट्स चल रहे हैं उसको और मजबूत करना, उसको कमजोर करना नहीं है, तो हम प्लाजमा बैंक बनाएंगे, दिल्ली सरकार प्लाजमा बैंक बनाएगी, इसकी जो भी अप्चारिकताई हैं वो पूरी कर ली गई हैं पिछले दो-तिन दिन में, और इस प्लाजमा बैंक से सभी को प्लाजमा मिलेगा, चाहे वो सरकारी अस्पताल हो या प्राइवेट अस्पताल हो, कोई सीधे आई-ल-बी-एस जो हमारा अस्पताल है दिल्ली सरकार का, वहाँ पे प्लाजमा बैंक बनाया जाएगा, अगर किसी को प्लाजमा चाहिए, तो डॉक्टर को या अस्पताल को प्रिस्क्राइब करना पड़ेगा, लिख के देना पड़ेगा कि इनको प्लाजमा थिरेपी की जरूरत है, कोई खुद के नहीं कह सकता कि मेरा फ्लाना बिमार है, इसलिए मुझे प्लाजमा दे दो, बॉक्टर या हॉस्पिटल आयल बीएस को अप्रोच करेंगे और आयल बीएस उन्हें प्लाजमा दे देगा, यह प्लाजमा बैंक हमारा दो दिन में शुरू हो जाएगा, इसकी सारी कारवाई हम लोग पूरी कर लेंगे, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टन चीज है, जो ठीक हो गए हैं, उन लोगों को सामने आके प्लाजमा डोनेट करना पड़ेगा, अभी भी लोग कर रहे हैं, लेकिन इस कोई विवस्था नहीं है, अब इसकी विवस्था बना दी जाएगी, तो जो लोग ठीक हो गए, उन से मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना है, मेरी सब लोगों से जो जो लोग करोना से ठीक हो गए, उन सब लोगों से प्रार्थना है हाथ जोड़ के, कि आप सब लोग सामने आके खुल के प्लाजमा डोनेट कीजिए ताकि दूसरों की जान बचाई जा सके, एक तरह से यही सच्ची भगवान की सेवा है, एक तरह से लोगों की यह गलत फेहमिनाओं की प्लाजमा कोई संजीवनी बूटी है, प्लाजमा से सब की जान बच जाएगी, अगर कोई पेशेंट अंतीम स्टेज में पहुँच चुका है, को मॉर्बिडिटीज हैं, दूसरी बिमारियों से घिरा हुआ है, मल्टी ओर्गन फेलियर ह हो चुके हैं, वेंटिलेटर पे जा चुका है, ऐसे पेशेंट्स को बचाना मश्किल होता है, लेकिन जो पेशेंट्स अभी मॉडरेट स्टीज में हैं, अभी उनकी स्थिती खराब नहीं हुए बहुत जादा, उनको उनके लिए ये मददगार साबित होता है, इतना समझ लिया जाए, एलन जेपी के हमारे जो हेड हैं, डॉक्टर सुरेश, उनसे मैंने बात की, उन्होंने बताया कि अभी पिछले कुछ दिनों में, उन्होंने 35 मरीजों को प्लाजमा दिया है, जिसमें से 34 बच गए एक की मौत हुई, एक और दिल्ली का प्राइवेट बड़ा हॉस्पिटल है, उनसे जब मेरी बात हुई, उन्होंने 99 लोगों को प्लाजमा दिया, 46 लोग बच गए, मैं यह नहीं कह रहा हो सकता, यह जो 34 लोग है और 46 लोग है, वैसे भी बच जाते, उन्होंसे कितने, लेकिन यह एक आंकड़ा है, उसमें से कितने बचते, कितने नह बचते कहनी सकते, जो डोनर्स हैं, उनके कुछ, उनके मन में गलक फहिमिया है, एक तो डोनर्स को यह लगता है कि मैं दुबारा प्लाजमा देने जाऊंगा, कोरोना के अस्पताल में जाऊंगा, कभी दुबारा कोरोना ना हो जाए, वैसे तो दुबारा कोरोना नहीं होग लेकिन फिर भी हमने विवस्था ILBS में किया है, ILBS कोरोना अस्पताल नहीं है, आपके आने का जाने का टैक्सी का सारा इंतिजान दिली सरकार करेगी, बस आप हाँ कह दीजिए कि मैं कोरोना देना चाहता हूं, मैं प्लाजमा देना चाहता हूं और ILBS में अच्छी विवस्था क्यों यह है, मैं ख्याल से आदा घंटा पौना घंटा लगता है आदमी को वो देने के लिए, अगले कुछ दिनों के अंदर हम नंबर जारी कर देंगे, उस नंबर पे जो जो लोग देना चाहते हैं, उस नंबर पे कॉल करके, वाटसेप करके हमें बता सकते हैं कि मैं देन डूनाया जाएगा, उन्हें प्रेरित किया जाएगा कि ज्यारा से ज्यादा लोग अपना प्लाजमा दें, और यह जितने एंटी बोडी टेस्क सो रहे हैं, यह एंटी बोडी टेस्क से भी बहुत सारे एसे लोग हैं जिने करोना हो गया, ठीक हो गये, पता भी नींचला, antibody test से पता चलेगा कि उसके अंदर antibodies बन रही है वो करोना हो के ठीक हो चुका ऐसे भी बहुत सारे 52,000 लोग तो दिल्ली में भी record के मताबिक ठीक हो चुके हैं और इसके अलावा धेरों लोग ऐसे होंगे जो करोना हुआ ठीक हो गए उन्हें पता नहीं चला ऐसे सब लोगों को प्रेडिक किया जाएगा ताकि वो जादा से जादा प्लाज्मा दें और हम और जादा से जादा लोगों की मदद कर सकें उनकी जान बचा सकें और इसमें सबसे एहम भूमी का मेडियाड की होगी, इसमें कोई party बाजी dign, कोई दाजनीती नहीं हमें सब की जान बचानी हैं, चाहे वो किसी भी धरम का हो, किसी भी जात का हो, किसी भी party का हो. और सब Watson सब लोग आती हैं, तो उसमें पतरकार भी आते उसमें सब किस तो मेरी मीडिया के साथ हैं से खास तोर से निवेदन है कि आप लोग भी कैम्पेंच चला कि अपने अपने चैनल पे अपने अपने मीडिया हाउस में जादा से जादा लोगों को प्रेरित करें कि वो लोग प्लाजमा डोनेट करें और दूसरे लोगों की जान बचाएं. शुक्रीए. बचाएं. बचाएं.